जय हिंद जोहार। JSSC की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है कि JHARKHAND POLICE का जो फॉर्म फिलअप पंद्रह जनवरी से होने वाला था, या फॉर्म अब पंद्रह जनवरी से नहीं बाईस जनवरी से फिलअप होगा। और ये अभी आयोग अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे अपना एक ये सूचना जारी की है और ये जो सूचना है वो अभी तुरंत, मतलब आज का डेट आप देख पा रहे होंगे आपका बारह एक दो हज़ार चौबीस, मतलब अभी थोड़ी देर पहले का है। पूरी जानकारी हम लोग प्राप्त करेंगे। हो सकता है फॉर्म फिलअप करने का डेट इसलिए बढ़ाई हो क्योंकि JHARKHAND POLICE की जो वैकेंसी है उसमें कुछ सीटों की संख्या और भी जोड़ी जाए, कुछ भी हो सकता है। लेकिन यहाँ जो रीजन बताया गया है वो तकनीकी कारणों से ऑनलाइन आवेदन की तिथि निम्नवत संशोधित की जाती है। ये पूरी जानकारी आप देखेंगे। यहाँ यही है कि झारखंड आरक्षी प्रतियोगिता परीक्षा दो हज़ार तेईस के तहत ऑनलाइन आवेदन दिनांक जो पंद्रह एक दो हज़ार चौबीस से दिनांक चौदह दो हज़ार चौबीस के मध्यरात्रि तक आमंत्रित किया जाना था और तकनीकी कारण से ऑनलाइन आवेदन की तिथि निम्नवत संशोधित की जाती है। मतलब यही है कि फॉर्मा जो भराना था वो JHARKHAND POLICE का पंद्रह जनवरी से था और चौदह फरवरी तक था, मतलब टोटल आपका एक महीना का समय फॉर्म भरने का दिया गया था। तो अब आपका फॉर्म जो भरा जाएगा वो बाईस जनवरी से भराया जाएगा। देखिए, ऑनलाइन आवेदन समर्पित करने की जो आपका समय है वो बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस से लेकर के इक्कीस फरवरी दो हज़ार चौबीस के मध्यरात्रि तक है। परीक्षा शुल्क भुगतान हेतु अंतिम जो तिथि है वो तेईस दो दो हज़ार चौबीस के मध्यरात्रि तक है। फोटो और आप हस्ताक्षर मतलब अपना सिग्नेचर जो अपलोड करने की अंतिम तिथि है वो दिनांक पच्चीस दो दो हज़ार चौबीस के मध्यरात्रि तक है। पच्चीस तारीख पच्चीस फरवरी तक अपना फोटो और अपना सिग्नेचर अपलोड कर सकते हैं। समर्पित ऑनलाइन आवेदन पत्र में संशोधन की तिथि, अगर आपके फॉर्म में किसी प्रकार की कोई त्रुटि हो जाती है तो आप उसका संशोधन छब्बीस दो दो हज़ार चौबीस से लेकर के अट्ठाईस, मतलब दो दिन का आपको समय दिया जा रहा है। अगर आप अपने फॉर्म में किसी प्रकार की गड़बड़ी कर देते हैं तो दो दिन में आप अपने फॉर्म में कोई भी सुधार कर सकते हैं और वो समय होगा आपका छब्बीस दो दो हज़ार चौबीस से लेकर के अट्ठाईस दो दो हज़ार चौबीस के मध्यरात्रि तक। तो यही थी बाबू आज की और अभी की आपकी JHARKHAND POLICE से संबंधित अपडेट। जो आपके फॉर्म पंद्रह तारीख से भराए भराने वाले थे वो अब आपके फॉर्म बाईस जनवरी से भराएंगे। हो सकता है इसमें सीटों की संख्या बढ़ा दी जाए, या सिलेबस सिलेबस में अब ऐसा कोई आपको ये भी जानकारी दे दे कि सिलेबस में अभी आप लग नहीं रहा है कि कोई छेड़छाड़ किया जाएगा, सिलेबस में कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। आयोग की जो मंशा है उसके हिसाब से अगर हम बात करें तो सिलेबस में अभी कोई बदलाव नहीं होगा। तो यही थी बाबू आज की आपकी इन्फॉर्मेशन। ऐसे ही इन्फॉर्मेशन के लिए आप चैनल के साथ जरूर जुड़ेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल पे आप जरूर क्लिक कर लेंगे ताकि कोई भी अपडेट या तो जे पी एस सी और JSSC से संबंधित आप संपूर्ण तैयारी कर सकें। साथ ही साथ JHARKHAND POLICE की हिंदी की क्लास आपको यूट्यूब पे बहुत जल्द दी जाएगी। JHARKHAND POLICE की हिंदी की क्लास बहुत जल्द आपको यूट्यूब पे दी जाएगी। आप इसके लिए तैयार रहेंगे। आपको कब से क्लास चाहिए आप कमेंट सेक्शन में आप हमें जरूर बताएंगे। तो बाबू मिलते हैं कोई दूसरे वीडियो में, तब तक रखिएगा अपना ध्यान। जय हिंद।